देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या है, तुम्हें फैक्टराइज करना है y square plus seven y plus ten को वाई प्लस सेवन से, ठीक है। हम क्या करेंगे, जो न्यूमरेटर है पहले उसी को फैक्टराइज करते हैं थोड़ा सा, ठीक। तो देखो यहाँ पे हम मिडिल टर्म स्प्लिटिंग का यूज़ करेंगे। यहाँ पे y के साथ कोफिशिएंट क्या है, वन है, तो ये देखो y, one y square plus seven y plus ten है, ठीक है। तुम क्या करो, यहाँ पर वन इंटू टेन कितना होगा, ये तुम्हारे पास हो जाएगा टेन। अब तुम दो नंबर्स ऐसे लो जिसको मैं मल्टीप्लाई करूँ तो टेन आए, ऐड करो तो फाइव आए, ठीक है। तो सिंपल तुम फ़ौरन से बोल दोगे फाइव टू ज़ा टेन और five plus seven, five plus two जो है वो सेवन होता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से इसको हम फैक्टराइज करेंगे। तो मैं इसको लिख देती हूँ वाई स्क्वायर प्लस ये क्या हो जाएगा five y plus two y, seven को मैंने फाइव प्लस टू लिख दिया, ठीक है, plus ten divided by y plus five, ठीक। अब क्या करोगे, अब हम इन दो को एक साथ जो है ले लेंगे, इन दो को एक साथ ले लेंगे, ठीक है। यहाँ से तुमने y common लिया तो क्या बच जाएगा अब तुम्हारे पास अंदर y plus five, ठीक। यहाँ से दोनों में से तुम टू कॉमन ले लूँ मैं, टू कॉमन लिया तो यहाँ क्या बच जाएगा y, यहाँ क्या बचेगा बताओ, टेन को मैं लिख सकती हूँ टू फाइव ज़ा टेन, मैंने टू कॉमन ले लिया तो क्या बच जाएगा फाइव बच जाएगा, ठीक है, क्लियर है। चलो this whole divided by y plus five, ठीक। अब देखो y plus five यहाँ भी है, y plus five यहाँ भी है, कॉमन ले लें तो इसको लिख दो तुम y plus five common ले लिया, और दूसरी तरफ क्या बच जाएगा तुम्हारा y plus two, ठीक है, divided by y plus five, सही है। अब देखो y plus five y plus five cancel out हो जाएगा, क्या बचेगा y plus two, ये तुम्हारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। देखो बच्चों सेकंड पार्ट में क्या है, m square minus fourteen m minus thirty two upon m plus two. पहले तो तुम न्यूमरेटर को ही फैक्टराइज कर लो, ठीक है, मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से ही करेंगे। इस पर क्या कोफिशिएंट है वन एम स्क्वायर के साथ, तो वन इंटू थर्टी टू क्या हो जाएगा थर्टी टू और एक नेगेटिव साइन यहाँ है। चलो दो नंबर्स ऐसे लाओ जिसको मल्टीप्लाई करो तो थर्टी टू आए माइनस का, ऐड करो तो फोर्टीन आए। तो अब देखो सिक्सटीन टू ज़ार थर्टी टू, ठीक है, और देखो सिक्सटीन माइनस टू कितना हो जाता है फोर्टीन हो जाता है, ठीक। लेकिन तुम्हें माइनस का फोर्टीन चाहिए तो मैं माइनस इधर लगाती हूँ, प्लस इधर लगा देती हूँ, ठीक है। तो अब देखो ये भी माइनस का फोर्टीन बन गया, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का थर्टी टू आएगा। हम्म चलो तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, m square minus fourteen m को क्या लिख सकते हैं हम, सिक्सटीन एम plus two m, मैंने माइनस फोर्टीन एम को sixteen minus sixteen m plus two m लिख दिया, ठीक है, minus thirty two upon m plus two, ठीक। अब क्या करोगे तुम, दो दो को फैक्टराइज कर लो, इन दो को एक साथ ले लो और इन दोनों को एक साथ ले लो, ठीक है। यहाँ से m कॉमन लो, कितना बच जाएगा, m माइनस सिक्सटीन, ठीक। इसको देखो हम कैसे लिख सकते हैं, two m minus thirty two को कैसे लिख सकते हो, थर्टी टू को लिख सकते हैं हम टू इंटू सिक्सटीन लिख सकते हैं ना, अपॉन एम प्लस टू। हम्म चलो m into m minus sixteen plus, मैं क्या करती हूँ इन दोनों में देखो टू कॉमन है, टू ले लूँ तो क्या बच जाएगा, m माइनस यहाँ पर सिक्सटीन बचेगा, ठीक है बच्चों। चलो अब देखो क्या करेंगे हम, यहाँ पर m माइनस सिक्सटीन, यहाँ पे भी m माइनस सिक्सटीन, तो मैं m माइनस सिक्सटीन कॉमन ले लूँ। चलो अब क्या बच जाएगा, m प्लस टू, ठीक है। बहुत हल्के हल्के आराम से करो, बहुत आसान क्वेश्चन है ये, ठीक है। और ये अपने दिमाग में बिठा लो कि हो जाएगा तो हो जाएगा, ठीक। M प्लस टू दोनों ऊपर नीचे कैंसिल आउट कर लो तो you are left with m minus sixteen and this is your answer. अब देखो बच्चों थर्ड पार्ट में क्या करोगे तुम, हम यहाँ पे देख रहे हैं न्यूमरेटर में जो है मुझे फाइव कॉमन नज़र आ रहा है, फाइव सब में, तो मैं फाइव कॉमन ले लेती हूँ, तो यहाँ क्या बच जाएगा, बल्कि ऐसे रुको एक सेकंड रुको, देखो इसे लिखो फाइव पी स्क्वायर, ठीक है। ट्वेंटी फाइव को हम लिखते हैं फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, सही है, ठीक। और ट्वेंटी को हम कैसे लिखेंगे, ट्वेंटी को भी हम लिख देते हैं फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। अब ठीक है, थोड़ा सा और समझ में आएगा, divided by p minus one, ठीक है, सही है। अब देखो, आप इन सब में से तुम जो है फाइव कॉमन ले सकते हो, सही। देखो यहाँ भी फाइव, यहाँ भी फाइव, यहाँ भी फाइव, तो अब हमने फाइव को क्योंकि कॉमन ले लिया तो क्या बच जाएगा, p square minus five p, minus का साइन था इसलिए माइनस लगाया, प्लस लगाओ, यहाँ फोर बचा तो फोर लिख दो, अपॉन पी माइनस वन, ठीक है, क्लियर है। चलो अब हम क्या करेंगे, हम p square minus four five p plus four को फैक्टराइज करते हैं, ठीक है। अब देखो इसे मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से करेंगे, कैसे, यहाँ पे हम वन है, है कि नहीं, तो वन इंटू फोर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। अब हम फोर को ऐसे दो नंबर्स में डिवाइड करते हैं, स्प्लिट करते हैं, उनको मल्टीप्लाई करो तो फोर आए, ठीक है, प्लस या माइनस करो तो फाइव आए। कैसे, तो देखो फोर और वन, फोर वन ज़ा फोर, ठीक है। लेकिन अगर तुम माइनस फोर और हाँ फोर प्लस वन करते हो तो कितना आएगा, फोर प्लस वन का फाइव आएगा, है ना। लेकिन यहाँ पे माइनस फाइव है तो मैं माइनस फोर और माइनस वन लूँगी, सही।
इसको ज़रा ऐड करो तो ये हो जाएगा माइनस का फाइव, मल्टीप्लाई करो तो फोर वन ज़ा फोर, माइनस माइनस प्लस, तो यही आ रहा है, ठीक। चलो फाइव को इधर ही रखो तुम। अब इसको स्प्लिट करो, p square minus five p को कैसे लिख सकते हो, minus four p minus p, ठीक, प्लस फोर, सही है, अपॉन पी माइनस वन, ठीक। अब ये हो जाएगा फाइव, यहाँ पे इन दोनों को एक साथ कर लो, ठीक है, इन दोनों को एक साथ ले लो, ठीक है। यहाँ पर तुम p common ले लो, इन दोनों में से p common लो तो कितना बचेगा, p minus four अंदर है ना, यहाँ पे p, यहाँ पे माइनस फोर, इन दोनों में से माइनस वन कॉमन ले लो, ठीक, यहाँ क्या बच जाएगा, p minus four, ठीक है, divided by p minus one, ठीक। चलो यहाँ तक समझ में आया आराम से। अब क्या करोगे तुम, <clears throat> देखो फाइव तो था ही यहाँ पर, ठीक है, फाइव लिख लेते हैं हम। अब p minus four इधर भी, p minus four इधर भी है, p minus four लिख दो। यहाँ क्या बचा, p minus one, इसको एक ब्रैकेट में कर लो, ठीक है। नीचे क्या है तुम्हारे पास डिनोमिनेटर में, p minus one, ठीक है, सही। P minus one से p minus one cancel out हो जाएगा, सही है। क्या बचेगा आपके पास, फाइव पी माइनस फोर, ठीक है, ये तुम्हारा आंसर आ जाएगा। अब देखो बच्चों यहाँ क्या कर सकते हैं हम, मुझे नज़र आ रहा है y से y cancel out हो रहा है इन दोनों में, ठीक है, y से y cancel out कर हो गया। अब देखो यहाँ पर टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, ठीक है। अब तुम्हारे पास क्या बचा, टू जेड, ठीक है, और यहाँ क्या बच रहा है तुम्हारे पास, z square plus six z minus sixteen, ठीक है, सही। नीचे क्या बच रहा है, z plus eight, ठीक, सही। अब क्या करेंगे हम, इसको फैक्टराइज करेंगे। तो यहाँ पे z के साथ कोफिशिएंट क्या है, z square के साथ वन है, तो हम क्या करेंगे, वन इंटू माइनस सिक्सटीन कितना हो जाएगा, वन इंटू माइनस सिक्सटीन हो जाएगा माइनस सिक्सटीन, ठीक है। अब दो नंबर्स ऐसे लाओ जिसको मल्टीप्लाई करें तो माइनस सिक्सटीन आए, हम्म, प्लस माइनस करो तो सिक्स आए। तो देखो अगर तुम एट टू ज़ार करते हो तो सिक्सटीन आता है, है ना, तो तुम्हें माइनस का साइन भी चाहिए, तो हम किसमें माइनस लगा दे, इसमें लगा दे, देखते हैं चलो। तो देखो इसमें माइनस लगाए एट टू ज़ा सिक्सटीन और माइनस, ठीक। लेकिन अगर मैं माइनस एट प्लस टू करती हूँ तो मेरे पास माइनस का सिक्स बन रहा है, मुझे प्लस का सिक्स चाहिए, है ना। तो हम इसको प्लस कर देते हैं, इसको माइनस कर देते हैं। आगे समझ में साइन ऐसे लगता है। तो देखो एट माइनस टू हो गया सिक्स। अब तो सब सही चल रहा है। चलो अब देखो टू जेड, हाँ अब हम क्या करेंगे, z square plus six z को कैसे लिखूंगी मैं, eight z, eight z minus two z minus sixteen, ठीक है, इसको ऐसे लिखेंगे हम, अपॉन जेड प्लस एट, ठीक। चलो अब क्या करोगे, इन दोनों को एक साथ ले लो, जेड स्क्वायर प्लस एट को एक साथ, इन दोनों को एक साथ करो, ठीक। तो देखो ये हो जाएगा टू जेड, इन दोनों में से जेड कॉमन लो, क्या बचेगा, जेड प्लस एट। हम्म चलो यहाँ आ जाओ इधर की तरफ, यहाँ से हम माइनस का टू कॉमन ले लेते हैं, इधर क्या बच जाएगा, जेड, माइनस ले लिया इधर तो यहाँ आ जाएगा प्लस एट में मैं क्या मल्टीप्लाई करूँ कि सिक्सटीन बने, सॉरी टू में क्या मल्टीप्लाई करूँ, एट, है ना, तो वो सिक्सटीन बन जाएगा। चलो नीचे क्या आ जाएगा, एट प्लस जेड, ठीक, सही है। चलो अब देखो कैसे ये आगे फैक्टराइज होगा, है ना। इसको कैसे लिख देंगे, two z, eight plus z, eight plus z common है, ले लो एट प्लस जेड, क्या बचेगा, z minus two, z minus two, नीचे क्या बचेगा, जेड प्लस एट, ठीक है। आया समझ में? कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, दिख रहा है कुछ कैंसिल होते हुए, तो हाँ भाई z plus eight, z plus eight, ठीक। क्या बचा, two z, z minus two, ठीक है, ये तुम्हारा आंसर आ जाएगा। अब देखो बच्चों फिफ्थ पार्ट में क्या है, five P Q into P square minus Q square, है ना। नीचे ये कुछ कैंसिल आउट हो रहा है ऐसे, तो हाँ भाई हमें नज़र आ रहा है कि भाई पी से पी जा रहा है अभी, है ना, तो पी से पी तो ले ही लो तुम, ठीक। अब कुछ और नहीं, अब तो कुछ नहीं जा रहा, अब तुम इसे लिख दो फाइव बाय टू क्यू। हम्म ये देखो बच्चों P square minus Q square को आइडेंटिटी लग रही है, तो हाँ भाई ये क्या आइडेंटिटी है, P square minus Q square को क्या लिख सकते हो तुम, P minus Q into P plus Q लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते, ठीक है। A square minus B square पढ़ा है, क्या होता है, A minus B into A plus B. हाँ Divided by p plus q, ठीक है, सही है। चलो एक साथ कर दो, चाहो तो एक साथ लिख दो, ठीक है, चाहो तो एक साथ लिख दो, एक ही बात है। अब देखो p plus Q से p plus q cancel out, ठीक है, तो तुम्हारे पास क्या बच जाएगा, five by two q into p minus q, ठीक है, ये तुम्हारा आंसर आ जाएगा, सही। अब देखो बच्चों फिफ्थ पार्ट में क्या कर सकते हो, ऊपर नीचे तुम्हें कुछ कॉमन नज़र आ रहा है तो उसको कैंसिल आउट कर दो। तो हाँ भाई मुझे x देखो यहाँ पर भी मिल रहा है, x यहाँ पर, दोनों कैंसिल हो जाएगा, y यहाँ पर, y यहाँ पर, ये दोनों भी कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। और कुछ, हाँ भाई फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। चलो अब क्या क्या बचा तुम्हारे पास, थ्री बचा, ये बचा nine x square minus sixteen y square, ठीक है। चलो अब देखो इसको मैं कैसे लिख सकती हूँ, प्लस फोर वाई, ठीक है। न्यूमरेटर पे अभी ध्यान देना, इसको हम लिख सकते हैं बच्चों थ्री एक्स का स्क्वायर लिख दूँ माइनस सिक्सटीन वाई को क्या लिख सकते हैं, फोर वाई का स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं, है ना, ठीक। अब कौन सी आइडेंटिटी लगा सकते हैं हम यहाँ पर, देखो ये आइडेंटिटी लग रही है a square minus b square की, है ना। क्या होता है वो, a square minus b square क्या होती है, ए प्लस बी, बोलो ए माइनस बी होता है। चलो divided by three x plus four y, कुछ कैंसिल हो रहा है तो कर दो, तो हाँ भाई three x plus four y ये दोनों ऊपर नीचे है, ठीक है। तो क्या मिल रहा है आपको, three into three x minus four y, ये तुम्हारा आंसर आ जाएगा, सही है। अब देखो बच्चों यहाँ पर क्या कर सकते हैं, कुछ नज़र आ रहा है कैंसिल होता हुआ, तो हाँ भाई थर्टीन थ्री ज़ार थर्टी नाइन होता है, थर्टीन टू ज़ार ट्वेंटी सिक्स होता है, हाँ तो कर दो इसको, थर्टीन टू ज़ार twenty six, thirteen three ज़ार थर्टी नाइन, मैंने ऊपर नीचे थर्टीन से डिवाइड करा है, ठीक है। अब देखो y का क्यूब है, मतलब y कितना हुआ, एक दो तीन, हाँ, इंटू इन दोनों में से हम क्या कर सकते हैं, टू कॉमन ले लें, टू देखो मुझे दोनों में नज़र आ रहा है और तो कुछ समझ में आ ही नहीं रहा है, टू मैंने कॉमन लिया तो यहाँ पे क्या बच गया, ये twenty five y square minus ninety eight में से टू ले लो तो अंदर कितना बच जाएगा, फोर्टी नाइन, ठीक है। चलो upon two y square plus five y plus seven, hmm y का, अच्छा टू से टू भी जा रहा है, देखो भाई ये तो हमने देखा ही नहीं है ना, टू से टू चला गया, कुछ और y का स्क्वायर है तो वन टू, दो y भी चले गए, हम्म क्या बचा यहाँ पर, थ्री वाई। अब ये देखो मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, मैं इसको लिख सकती हूँ ट्वेंटी फाइव वाई को फाइव वाई का स्क्वायर, फोर्टी नाइन को सेवन का स्क्वायर, ठीक है, Five y plus seven. Identity लग रही, कौन सी identity? A square minus B square. क्या होती है identity? A plus B into A minus B, ठीक है, divided by five y plus seven. हम्म क्या करोगे? Five y plus seven, five y plus seven cancel out, ठीक, क्या बचेगा आपके लिए? Three y, five y minus seven,
ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक, here we end this exercise. Video पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching BRAINO SOLUTIONS और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना।